हिंदुस्तान की फौच की नई ताकर अंधेरे में भी करेगी दुश्मन परवार जबलपूर में पहली बार दीश की सबसे बड़ी गण सारं का आज सफल परिक्षर किया गया लेपियार लॉंग प्रो फ्रेंज खमरिया में इसकी टेस्टिंग की गई इस हाई केलपर गन की मारक्षंता को बढ़ा कर 49 किलोमेटर कर दिया गया है इसके सफल टेस्ट के साथ ही जबलपूर पहला शहर बन गया है जहां सारं गन बनाई और मोडिफाई की जा सकेगी साथ ही इसी शहर में इसका सफल परिक्षंट किया जा सकेगा सारं गन की साड़े 14 किलोमेटर लंबी लेपियार लॉंग प्रो फ्रेंज में सफल टेस्टिंग की गई सेना की अधिकारी के मुतावी करीब 14 महिने की कड़ी महनत के बाद इस हाई कैलिवर गन की टेस्टिंग की गई इसके बाद इसे सेना को सौप जाएगा जोपलपूर में गन का परिक्षन होनी के कारण अब बहार टेस्टिंग में होने वाले सौप करोड से जादा के खर्च की भी बचत होगी इससे पहले धनुष्ट सही सारं गन की टेस्टिंग के लिए इटार्सी या बालासॉर जाना पड़ता था सारं गन को अपग्रेड किया गया है पहले इस गन का बेरल 130 मिलिमिëटर का था जो अपग्रेड के साथ 155 मिलिमिटर का हो गया है वह इसकी मारक्शमता को भी 27 किलोमिटर से बढ़ा कर 49 गिया गया है अब ये गन रात के अंधेरे में भी कारण साबी देगे रात में भी सैनिक इस गन का दुश्मर पर इस्तेमाल कर सकेंगे कि अभी इसका रेंज हो जाएगा 39 तो इससे हमाई आर्मी के लिए काफी उपलब्दी हासल हो और इससे जो कि इरिया जो होता भी बढ़ जाएगा जिससे हमें काफी मदशन दोस्मन के लिए में जादा से जादा इताबाई मेंचाहिएगी